हलो दोस्तों मैं शाहिद आप सभी का हमारे इसी YouTube चैनल पर स्वागत है दोस्तों जैसे कि आपको पता है पहले COVID वेक्सिन 45 साल से अधिक उमर के लोगों को लगाने के लिए कहा जा रहा था लेकिन अब Central Government के नए guideline के अनुसार 18 साल से 14 साल age group के सभी लोगों को COVID वेक्सिन लगानी होगी दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप अपने आपको COVID वेक्सिनेशन के लिए online register कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने smartphone के स्क्रीन पर और जानते हैं इस simple से step को इस COVID वेक्सिनेशन के लिए खुद को online register करने का बहुत ही simple सा process है अपने smartphone के Chrome ब्राउजर में जाकर लिखना है co-in.gov.in जैसे ही enter करेंगे आपके सामने इस तरह का website ओपन हो जाएगा register करने के लिए यहां register slash sign in yourself पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहां अपना mobile number एंटर करेंगे जैसे यहां मैं खुद अपना mobile number एंटर कर लेता हूँ इसके बाद get otp पर क्लिक करेंगे जैसे ही आप get otp पर क्लिक करते हैं यहां पर एक six digit करना है इसके बाद verify and proceed यहां पर क्लिक करना है जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का page open हो जाएगा यहां पर register member पर क्लिक करना है यहां पर आपको बहुत सारे option मिलेंगे जैसे आधार card driving license pen card passport pension passbook यहां पर जैसे मैं अपने लिए आधार card का option चूज करता हूं यहां आधार number enter करना होगा यहां पर आधार card में जैसा नाम लिखा हुआ है उसी तरह यहां नाम लिख लेना है यहां पर अपना gender select करना है और यहां पर year of birth इंटर कर लेना है और यहां पर register पर क्लिक करना है देखे दोस्तों यहां पर एक message भी आ गिया है यहां तक हमारा registration का process complete हो चुका है दोस्तों देखे दोस्तों यहां पर aid more पर क्लिक करके आप एक ही mobile number से और चार लोगों का इसी process से registration कर सकते हैं इसके बाद यहां scheduled का option है यहां पर क्लिक करके आप अपने लिए slot booking कर सकते हैं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लेगी तो वीडियो को like कर channel को subscribe जरूर करें